बच्चो नमस्कार श्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल एग्रोटेक स्टडी में बच्चो मैं हूँ अर्विन द्यादव बच्चो मैं लेकर आया हूँ MPPAT की किलास हैं बच्चो आप जैसे बच्चो की डिमाइंड थी कि सर PAT की किलासे चलबाईए या तैयारी करेंगा कि पर दे आपको दो से तीन वीडियो मैं आपको अपलोड कर सकूँ और अपने के बाद आप अच्छी तरीके से पड़ें चीजों को समझेते चलें और पूरा कोर्स कराने की मेरी पूरी कोशिस रही कि मैं आपको पूरा कोर्स यहां पर करा सकूँ ठीक है ना बस आप पढ़ते चलिए बचो अगर आप हमारी यूटूब चैनल पर नए जोड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद बैल अकर को दवाना बिलकुल न भूलें जिससे आपको नया वीडियो मिले उसका नोटिफिकरिन सबसे पहले मिल सके तो आज के वीडियो में एन उन वीडियो को देख सकते हैं जिसमें हमने काफी पि एटी की कलासे करा दी हैं चलिए इस वीडियो की हम दें ना करते हुए आँज सबसे पहले के बारे में हम लोग जानना है सबसे पहले भारती नसलों के बारे हम जानेंगे कि दो तरह की नसले होती हैं भारती नसले और विदेशी नसले तो भारती नसले में सबसे पहले हम बात करेंगे जमना पारी जमना पारी जो बकरी है इसका उत्पत्ति स्थल की बात करें तो इसक पर पाई जाती है याद रहे उत्पतिस्तान जमना पारी बक्री का है उतरपदेद जमना पारी बक्री सबसे ध्यान रखें important बकरी है याद रखना है आपको यह बकरी की stress दोय प्रियोजनी यह नसल है दोय प्रियोजनी यह नसल का मतलब होता है यह दूद भी देती है और इसे मास भी प्राप्त होता है मतलब double purpose आपकी यह breed है ठीक है ना याद रहे यह double purpose stress है सबसे ये भी आपको याद रखना होगा नेक्ष्ट बच्चो इसके कान घडी के पेंडूलम जैसे लंबे घुमापदार होते हैं इसका जो मैन करेक्टर वो यह है कि इसके जो कान होते हैं घडी के पेंडूलम जो आप घडी होते हैं पेंडूलम कई घड़ियों में होता है कई में नहीं होता है पेंडूलम जो लटका होता है जो मटकता रहता है जैसे लंबे होता है कान होता है और घुमापदार इसके काम होता है पीछे की और ये घुमे रहते हैं लंबे-लंबे इसके कान पाये जाते हैं जमनापारी बकरी मे नेश्टे बच्चो इसकी रोमन नाक तोते जैसा मू होता है ये याद रखना है बिसेस पॉंड कई बार आपके P.A.T. एक्जाम में पूछ लिया गया है कि बताईए रोमन नाक किस बकरी की होती है तो आपको याद रखना है जमना पारी बकरी की नाक रोमन होती है रोमन मतलब तोते जैसा मू इसका होता है जमना पारी बकरी का कैसा मू होता है तोते जैसा बार बार इस पर मैं जोड दे रहा हूं क्योंकि इस पॉंड को कई बार आप एक्जाम में पूछ लिया गया है बच्चो इसके पिछले पैरों पर लंबे बाल होते हैं बिल्कुल बच्चो जमना पारी बकरी के पिछले पैरों पर बड़े बड़े लम्मे लम्मे आपके बाल पाय जाते हैं तो बच्चो ये इसके मैन करेक्टर हैं इनको आप लोग याद रखेंगो और इनी से ही प्रिष्ण बनता है आपके जम के बताईए लम्मे बाल किस बकरी की पहचान है पीछे पैरों पर लम्मे बाल किस के होते हैं ध्यान रखें जमना पारी बकरी के लम्मे बाल पाय जाते हैं रोमन नाक और घुमापदार आपके कान पेंडूलम जैसे ची के ना उत्पतिस्तान जन्रली सब जानते हैं इटाबा उतर परेश होता है तो ये हैं आपकी भारती नस्ल की पहली नस्ल जमना पारिये बात करते हैं आगे बचे दूसरी नस्ल है बरबरी बरबरी नस्ल का सजब उत्पतिस्तान भारत है इस बास करते हैं दूद उत्पादन के लिए पाली जाने वाली नस्ल जन्रली बरबरी बकरी को दूद उत्पादन के लिए पाली kaikki इसलिए यह है मुक्ता सहरों में पाली जाती है कहां पर पालते हैं इसको ःडिया pearls city area में आपने देखा हुआ कि जो कस्वे होते हैं वड़े सहर होते हैं बहाँ पर ये आपको बक्री मिलती है वो सरे लोगों ने देखा हुआ इसलिए इसे सहरी बक्री के नाम से भी जाना जाता है किस नाम से जानते हैं कि इसको सहरी बक्री, city of goat कह सकते हैं इसको ध्यान रखें आप लो एक ब्यात में दो बच्चे देना इसकी मुख पैचान है बसे तो आपने देखा है कि कई देशी बक्रियां भी एक बार में दो बच्चे देती है लेकिन बरबरी बक्री हर बार एक बार में दो बच्चे देती है याद रखें एक ब्य स्ञaus बढ़े नहीं होतें बिलकुल छोटे होते हैं और रहा जैसे प्रत G और सपेध होता है आपने सिटी में इसको देखा है चली बढ़ें नेक्स नसले आपकी तीसरी भीटल है बच्चो बीटल नसल इसका उत्पतिस्तान गुर्दासपुर पंजाब माना जाता है बहाँ पर इसका उत्पतिस्तान है कहाँ पर गुर्दासपुर पंजाब ठीक है बीटल नसल जमना पारी जैसी दिखाए देती है ये बच्चो एगरी कल्चर सुपरवाईजर राइस्तान में प्रश्ण पूछा गया था अभी एक दो साल पहले जुग जाम हुआ था 2019 में उसमें ये प्रश्ण पूछा गया था कि बताईए कौन सी नस्र जो है जमनापारी जैसे दिखती है तो याद रहे बीटन नस्र जमन छंड़ी पाई जाती है इसकी जो मुख पैचान है वी कि बार पूछा जाता है कि बताई ये किस नस्र चाहिए जो लूचर बताईसके नर में मास के लिए जो इस पेसल नस्ल है वो है बलेक बंगाल याद रहें यह बंगाल में पाई जाती है जन्रली और ये अनवकरी जो देसी नशल होती है व्यसके बलैक कलर्ट में होते है लेकिन यह जो होती है ना इसके सरीर पर बड़े बड़े लंबे घने बाल रहते हैं जुआ नसल बीमारियों के प्रती-प्रतिरोद है यह नसल क्या है इसमें बीमारियां कम लगते हैं मतलब इसको रोग इसमें कम लगते हैं इसकी मुक पैचाना मारबाडी में अपने रोगों से लड़नी की छमता इसमें सबसे अधिक पाई जाती है तो बच्चों आपको जितनी भी देशी नसल थी बहरती नसल थी उन सभी के बारे में मैंने आपको बता दिया है कि जो आपकी नसल है मारबाडी हो चाय बरबरी बीटल या जमनापारी सभी के बारे में डिटेल से मैंने आपको समझा दिया है इनसे जो भी प्रश्ण बनता है वो आप अच्छी प्रकार से समझ गयेंगे कि किस प्रकार से कौन सा प्रश्ण बन सकता है अब आपको बताएंगे बिदेसी नसलों के बारे में बिदेसी नसल कौन-कौन सी होती है देखिए इसके बाल सपेद इवा मुलायम होते हैं और बचो इसके बालों से मोहिर नामकून बनाई जाती है सबसे important point अंगोरा नसल का कि बताई एक question किस प्रकार बनता है कि बताई ये मोहिर नामकून किस बक्री से प्राप्त होती है मोहिर याद रखे अंगोरा नसल की जो बक्री होती है इसकी जब बाल होते ना उसको मोहिर कहते हैं क्या कहते हैं मोहिर जिससे उन बनाई जाती है इस उनका विविन प्रकार कपड़े बनाई सब जानते हैं कि उनका विविन प्रकार के आपके कंबल जो भी कपड़े होते हैं वह बनाए जाते हैं और को erब बात करते हैं दूसरी नसल के बारे में दूसरी वक्री की बिदेशी नसल पर अल्पाइन का उत्पतिस्तान फ्रांस इरोप है और इसे दूत के लिए मुश्ली पाला जाता है यह कोई ज्यादा इंपोर्टेंट नहीं है लेकिन कई बार पूछा जाता है कि बताइए अल्पाइन का उत्पतिस्तान का पर है तो अल्पाइन का उत्पतिस्तान है वो है आप का France Europe यह आपको जंदल यादरन दूस के लिए तो पाली जाती है इसमें कोई सक नहीं है लेकिन उत्पतिस्तान कई बार आपके एक जाम में पूछा गया है अलपाइन से कि अलपाइन का उत्पतिस्तान कहा है तो देखी France Europe इसका उत्पतिस्तान है ठीक है तो अंगोरा और अल सो पतिस्तान सुट जल लेंड है जबकि की जो मुख पैचान है वह ये है कि यह नसल सींग रहत होती है इसमें सींग नहीं पाईजाते हैं ध्यान रहे है टोगन बर्ग चाहल नरहो या मादा दोनों में बक्री यवां बक्रा में आपके जो सींग वो नहीं पाहły जाते हैं कि सीन उनमें नहीं होते हैं नो याद रहे आपको टोगन बहर बोढ़ चोके नहीं होते है इसका रंग चॉकली होता है यह याद रखें कि जो नसल होती है आपकी टोगन वर इसका कलर कैसा होता तो याद रहे चौकलेटी कलर इसका होता है यह एक दोधारू नसल है और लगबग 5-6 लिटर दूद प्रति दिन यह दे दिये अच्छी नसल है दूद के मामले में देखा जाए लगबग 5-6 लिटर दूद इसको प्रति दि छोटा होता है यह भी आप इसके बारे में थोड़ा सा याद रहेंगे विशेस पॉइंट है सींग रहेत पाई होती है तो गल्बा कलियर चलिए बढ़ते आगे बच्चों विदेशी नसलों में सबसे important नसल है शानेन सानेन का उत्पतिस्तान पूछा जाता है तो धेहा रखें सानेन का उत्पतिस्तान है सूचजर लेंड कहां पर है है आपका सूचजर लेंड इसका ओरिजन है विशेस आप लोग याद रखेंगे special point है कई बार पूछ की नसल है साने याद रहे इससे जादा दूद्ध दुनिया में कोई भी बक्री नहीं देती है साने एक ऐसी बक्री की नसल है जो सबसे जादा आपके मिल्क पोड़क्सन करती है इसलिए इसे दूद्ध की रानी कहा जाता है याद रहे साने बक्री को दूद्ध की रानी कहते ह queen of milk याद रहे आपको समझ में आ गया होगा चलिए इसके नर्बा मादा दोनों में डाड़ी पाई जाती है ये भी आप लोग याद रखेंगे कि इसके नर्बा मादा दोनों में आपकी डाड़ी मिलती है इसके जो चाहे तो बक्री हो या बक्रा दोनों में ही आपकी जाड़ी पाई जाती है तो सानेन के बारे में सबसे ज़्यादा important point है सभी इसके लिए important है याद रखें चारों point मैंने दे रखें सानेन से related और सानेन सबसे महत्पून नसल है ये चीज़ आपको अच्छी प्रकार से याद हो ठीक है ना तो ये बिदेशी नसल थी बिदेशी नसल के बारे मैंने आपको बता दिया है तो बच्चो बक्री की देशी और बिदेशी नसलों के बारे मैंने बताया जो महत्पून नसले थी सभी को मैं लेकर आया और बच्चो आपको ज़रूर बक्रियों से एक से दो प्रश्ण बनते हैं इनको अच्छी प्रकार से आथ समाझ लें ठीक है ना तो बच्चो MPPAT के तयारी मैं आपको कराऊंगा बस आप मेरे साथ पढ़ते हैं रोज आपको कोशिश करूँगा दो से तीन वीडियो आपको प पलता मिलेगी ठीक है ना बस आप पढ़ते रहना हो सकते तो नोट्स भी आप तैयार कर सकते हो अगर आप अच्छी तरीके और आप मान के चलिए कोई पुरानी बाली वीडियो आपने नहीं देखिए तो आप हमारी चैनल को क्लिक करें अगरो टैक स्टडी में अंदर में तब तक के लिए बच्चो नमस्कार